हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इस वीडियो में हम फाइंड करेंगे कुछ और क्वेश्चन। देखिए energy और पावर से रिलेटेड। पहला क्वेश्चन है x n equals to 1/2 n होगी वैल्यू जब n की वैल्यू 0 या 0 से ज़्यादा होगी, या होगी <clears throat> 3 की पावर n जब n की वैल्यू 0 से कम होगी। n जो होता है हमारा इंटीजर होता है, ठीक है। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, 1/2 की पावर n value होगी कब, और n की वैल्यू 0 होगी और इन्फिनिटी तक हो जाएगी, ठीक है। इसी टाइप से इसको क्या क्या लिख सकता हूँ मैं, n की वैल्यू 0 से छोटी होनी चाहिए, 0 छोटी मतलब -1, ठीक है। तो 0 छोटी -1 होगी, n जो होता है इंटीजर होता है हमारा, तो कहाँ तक जाएगी, -1 -2 -3 ऐसे ही माइनस इन्फिनिटी तक, तो यानी माइनस इन्फिनिटी से लेके n तक -1 तक, ठीक है। तो ये वाली वैल्यू होगी इस वाले पीरियड में होगी, ये वाली वैल्यू होगी इस वाले पीरियड में होगी। <clears throat> Energy का फॉर्मूला क्या होता है, T1 से T2, sorry यहाँ ये this is discrete time, तो N1 से N2 mod of xn का स्क्वायर, ठीक है। ये होता है energy का फॉर्मूला। <coughs> लगाओ बस इसमें। देखिए पहला signal है 0 से इन्फिनिटी तक, तो n की जो वैल्यू है, n की जो वैल्यू कहाँ से लेके, ये n की वैल्यू होती है, ठीक है। n की जो वैल्यू कहाँ से लेके, 0 से लेके इन्फिनिटी तक गई है, तब उसके इसके स्क्वायर कर दो बस, 1/2 की पावर n के मोड का स्क्वायर, ठीक है। बस फॉर्मूले में वैल्यू लगा देनी है। प्लस ये भी एक ही signal है इसलिए प्लस आ रहा है। अगेन कहाँ से कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटी से -1 तक, n की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से लेके -1 तक गई है, 3 की पावर n के मोड का स्क्वायर, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर दो बस, क्या हो जाएगा ये 1/2 की पावर n है, सॉरी, तो ये इसके मोड का स्क्वायर करो कितना हो जाएगा, n equals to 0 to infinity, ये हो जाएगा 1/2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 1/4 की पावर n, ठीक है। ऐसे यहाँ पे कितना हो जाएगा, n equals to minus infinity to -1, 3 का स्क्वायर यानी 9 का स्क्वायर हो जाएगा, 3 का स्क्वायर 9 हो जाएगा, 9 की पावर n। तो ये आ गया। अब देखिए इधर एक फॉर्मूला होता है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इनफाइनाइट जीपी सीरीज का फॉर्मूला होता है। चलो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, n equals to इतना हो, 1 अपॉन ए की पावर या केवल ए हो, ए की पावर n हो, वो होता है a upon 1 minus r। R क्या होता है, कॉमन डिफरेंस। अब देखिए यहाँ पे कैसे निकालेंगे इसका सम, कैसे निकालेंगे, ये इनफाइनाइट जीपी सीरीज का सम है। यहाँ पे देखिए और ढंग से देखिए, तो इनफाइनाइट जीपी सीरीज का सम क्या होता है, ए अपॉन ए कितना हो जाएगा 1/4 की पावर 0 अपॉन 1 माइनस are कितना आएगा 1/4, ठीक है। ये -1 से माइनस इन्फिनिटी तक जा रहा, तो मैं क्या करूंगा, put n equals to minus m। जब भी ऐसे माइनस में बने तो इसको सिंपल बनाने के लिए n equals to minus m put कर दो। तो n equals to minus m करूँगा, ये m equals to हो जाएगा इनफाइनाइट और ये हो जाएगा कितना 1, और ये n equals to minus m रखा, ये कितना हो जाएगा 1/9 की पावर m। बस इनका सम कर दो, कितना आ जाएगा, ये हो गया ऊपर 1, ये ऊपर चला गया 4/3 बचा ये, ठीक है। ऐसे ये कितना हो जाएगा, इसमें a कितना हो जाएगा 1/9 1 अपॉन 1 अपॉन 9। मैं ये मान के चल रहा हूँ, ये सम तो और जीपी सीरीज का सम तो आता होगा आपको, तो ये कितना हो जाएगा 1/8। तो इसका एलसीएम लो, कितना हो जाएगा ये 24 32 प्लस 3, तो energy कितने आ गई 35/24 जूल, ठीक है। इनफाइनाइट जीपी सीरीज का सम कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो आता ही होगा, 11th class में ही शुरू हो जाता है, 11th class में पढ़ा होगा। नेक्स्ट देखिए, फाइंड energy. ये एक signal दे रखा, देखिए 0 से टी नोट तक जा रहा वो, उसकी वैल्यू कितनी है ए। तो यहाँ पे देखिए ये कितने T1 की वैल्यू दे रखी है हमें 0 और T2 की वैल्यू दे रखी है टी नोट, ठीक है। तो हमें क्या energy का फॉर्मूला पता, energy कितना होता है T1 continuous time के लिए dt का स्क्वायर, ठीक है। तो T1 है मेरा 0, T2 है टी नोट, XT की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पे देखो XT की जो वैल्यू है 0 से टी नोट के बीच में कितनी है, XT की जो वैल्यू है ए है कहाँ से कहाँ तक, जब टी को मैं 0 से टी नोट के बीच में ले आता हूँ, ठीक है। तो 0 से टी नोट यानी इसका ए का स्क्वायर dt, energy कितनी आ जाएगी, ए कांस्टेंट है, ठीक है, तो वो हो जाएगा T1 का करूँगा तो मैं, तो energy कितनी आ जाएगी A square T naught minus 0, then energy कितनी आ जाएगी A square T naught joule, ठीक है। ये हो गई energy, इस टाइप से निकालते हैं energy, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। ओके thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।